हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एक नए वीडियो में। पिछले वीडियो में हमने यहाँ पे स्टैक यूजिंग एरे का जो प्रोग्राम था, जो algorithm था, वो हमने देखा था। पर आज हम यहाँ पे स्टैक यूजिंग लिंक लिस्ट, हम यहाँ पे उसको डायनेमिकली कैसे क्रिएट कर सकते हैं स्टैक के लॉजिक को, उसका प्रोग्राम हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो आप वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही coding रिलेटेड वीडियोज़ आपको मिलती रहे। तो इतनी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता ही है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक यहाँ पे यहाँ पे हमें स्टैक का इम्प्लीमेंटेशन करना है, पर हमें यहाँ पे यूजिंग लिंक लिस्ट हमें यहाँ पे डायनामिकली करना है। तो हम क्या करेंगे वो हम यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, एक यहाँ पे एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं जिसका नेम हम यहाँ पे स्टैक हम यहाँ पे लिख देते हैं using link list dot C. तो ये हमारा प्रोग्राम यहाँ पे हो चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमें पता है कि हम यहाँ पे hash include S T D I O dot H नाम की जो हेडर फाइल है उसको हम यहाँ पे इंक्लूड कर लेते हैं। और हमें एक और हेडर फाइल की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी जो है कि हैश इंक्लूड हम यहाँ पे लिख देंगे S T D L I B S T D lib dot H. हमने ये हेडर फाइल क्यों इंक्लूड की, क्योंकि हमें इसके अंदर डायनामिक यहाँ पे फंक्शन यानी कि मेलॉक यूज़ करना है और यहाँ पे नोड को फ्री करने के लिए हम यहाँ पे फ्री फंक्शन का यूज़ करेंगे। तो इसलिए हमने यहाँ पे एस टी डी लिब जो हेडर फाइल है उसको इंक्लूड कर लिया। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, तो एक स्ट्रक्चर बना देते हैं। हम यहाँ पे लिखते हैं स्ट्रक्ट स्ट्रक्ट और इसका नेम हम क्या लिखेंगे, नोड। हमने यहाँ पे स्ट्रक्चर कैसे क्रिएट करते हैं उसका वीडियो भी बनाया है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी, वहाँ से जाके आप वो वीडियो को देख सकते हैं स्ट्रक्चर के बारे में। तो हमने यहाँ पे एक स्ट्रक्चर क्रिएट किया जिसका नेम हमने लिखा नोड। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले एक पार्ट लिखेंगे जिसके अंदर इंटीजर डेटा, जिसके अंदर क्या स्टोर रहेगा, डेटा। और हम यहाँ पे एक और यहाँ पे इसके अंदर वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं जो कि पॉइंटर होगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं स्ट्रक्चर स्ट्रक्ट नोड, हम यहाँ पे लिखते हैं पॉइंटर नेक्स्ट। और यहाँ पे एक और ग्लोबल वेरिएबल ले लेंगे पॉइंटर टॉप। हमें यहाँ पे स्टैक के अंदर टॉप वेरिएबल भी चाहिए तो हम यहाँ पे टॉप भी लेंगे जिसको हम इनिशियलाइज कर देंगे नल, कि ये जो टॉप है वो यहाँ पे नल होगा। और यहाँ पे जो स्ट्रक्ट, यहाँ पे हमने थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक कर दी तो हम यहाँ पे लिख देते हैं स्ट्रक्ट नोड पॉइंटर नेक्स्ट।
तो ये हमने यहाँ पे क्या किया, वो हम यहाँ पे सबसे पहले समझते हैं कि इसका मतलब क्या हुआ। तो यहाँ पे देखो, जब भी हमने यहाँ पे क्रिएट किया स्ट्रक्चर तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ कि मेमोरी में इतना ब्लॉक हमने यहाँ पे जो ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉ किया है, यानी कि ये वाला जो ब्लॉक है ये यहाँ पे क्रिएट होगा, जिसका जो पहला पार्ट है वो क्या होगा, डेटा पार्ट, यानी कि डी हमने यहाँ पे लिखा है, पहला पार्ट डेटा पार्ट होगा और जो दूसरा पार्ट है वो यहाँ पे एन यानी कि नेक्स्ट पार्ट होगा। और एक टॉप जो है वो ग्लोबल वेरिएबल है, जिससे हम हर एक रूट का जो लिंक है वो स्टेब्लिश करवाएंगे। तो ये हमने यहाँ पे एक बेसिक से एक यहाँ पे लिंक ड्रॉ की है, जिसकी मदद से हम stack कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे वो हम समझ सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे पुश फंक्शन को लिखते हैं कि जो पुश फंक्शन है वो यहाँ पे किस तरीके से इसमें हम लिखेंगे। तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, सबसे पहले तो पुश फंक्शन के लिए हम यहाँ पे लिख देते हैं वॉइड, वॉइड पुश, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे लिखते हैं स्ट्रक्ट, एक हमें यहाँ पे डेटा टाइप क्रिएट करना है जो कि ये स्ट्रक्चर टाइप का होगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं स्ट्रक्ट नोड, हम यहाँ पे लिख देंगे पॉइंटर न्यू वन, और यहाँ पे एक इंटीजर टाइप का डेटा टाइप ले लेंगे वैल्यू वी, और यहाँ पे इंटीजर वैल्यू। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो हम सबसे पहले यहाँ पे लिख देते हैं कि new one is equal to, हम यहाँ पे लिखेंगे ब्रैकेट में स्ट्रक्ट नोड पॉइंटर, यहाँ पे हम लिख देते हैं मेलॉक, एक और ब्रैकेट में हम यहाँ पे लिख देंगे साइज ऑफ, एक और ब्रैकेट में हम यहाँ पे लिख देते हैं स्ट्रक्ट नोड। ये जो यहाँ पे सिंटैक्स है वो क्या हुआ, हमने यहाँ पे एक नोड क्रिएट किया, जो न्यू वन हमने यहाँ पे एक स्ट्रक्ट नोड टाइप का हमने जो डेटा टाइप लिया था उसको हमने यहाँ पे एक मेमोरी की साइज ऑक्यूपाई की, जो हमने यहाँ पे देखी कि जब हमने यहाँ पे लिखा कि ये वाली लाइन हमने लिखी कि new one is equal to struct node malloc size of struct node, तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे एक नोड क्रिएट होगा इस तरीके से, जिसका एक पार्ट डेटा पार्ट होगा और दूसरा पार्ट नेक्स्ट पार्ट होगा जो कि एड्रेस स्टोर करने का वर्क करेगा, और यहाँ पे एक टॉप है, वो तो एक ही ग्लोबल वेरिएबल है। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले तो ओवरफ्लो कंडीशन चेक करेंगे। तो इसमें हमें ओवरफ्लो कंडीशन कैसे चेक करनी है वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो हम इसके अंदर यहाँ पे लिख देते हैं कि इफ़ जो हमारा न्यू वन है, new one is equal equal to अगर नल है, यानी कि सपोज़ हमने यहाँ पे क्या किया, न्यू वन की एक रिक्वेस्ट मेमोरी में यहाँ पे भेज दी कि हमें एक जगह चाहिए जहाँ पे ये जो इंटीजर डेटा पार्ट और जो पॉइंटर का नेक्स्ट पार्ट है वो स्टोर हो सके। अगर ये जगह जो कंपाइलर है उसको नहीं मिलती, यानी कि मेमोरी फुल होती है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि जगह नहीं है, यानी कि ओवरफ्लो। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रिंट एफ न्यू लाइन और यहाँ पे लिख देते हैं ओवरफ्लो। जो पहले कंप्यूटर्स थे उसमें क्या था कि यहाँ पे 32 के बी की यहाँ पे रैम होती थी सबसे पहले, तो यहाँ पे तब यहाँ पे जगह नहीं होती थी। अब तो यहाँ पे एट जी बी रैम के जो कंप्यूटर्स हैं वो यहाँ पे हो चुके हैं, तो यहाँ पे मेमोरी में जगह तो होगी ही, इसीलिए जो न्यू नोड है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। पर हमें ओवरफ्लो कंडीशन चेक करनी है, इसीलिए हमने ये लाइन लिखा, पर ये लाइन यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं होने वाली। तो यहाँ पे ये यहाँ पे कंडीशन यहाँ पे ट्रू नहीं होती, तो हमें क्या करना है, तो हम सबसे पहले तो यहाँ पे लिख देंगे कि प्रिंटफ, यहाँ पे हमें जो इंटीजर वैल्यू है उसकी ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पे लिखते हैं इंटर एलिमेंट, और ये जो एलिमेंट है वो हमें कहाँ पे स्टोर करना है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं सिंपली स्कैन एफ, हम यहाँ पे कर देंगे परसेंटेज डी और यहाँ पे हम लिख देते हैं M percent new one point two data में हमें जो न्यू वन का डेटा पार्ट है, हमने यहाँ पे देखा कि न्यू वन के दो पार्ट है, एक डेटा पार्ट और नेक्स्ट पार्ट। तो जो डेटा पार्ट है उसमें ये वैल्यू को हमें स्टोर करनी है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हम यहाँ पे लिख देते हैं new one point two next is equal to हम कर देंगे टॉप, और हम यहाँ पे लिख देते हैं top is equal to new one, और हम यहाँ पे लिख देते हैं new one point two next is equal to हम कर देंगे नल। तो ये हमारा पुश फंक्शन यहाँ पे हो चुका है। हमें पुश फंक्शन के लिए अंदर यहाँ पे इतना ही लॉजिक हमें यहाँ पे लिखना है। तो हम यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले ये क्या होगा। तो हमने यहाँ पे लिखा कि ये जो न्यू नोड है, ये यहाँ पे सपोज यहाँ पे एक एड्रेस हमने यहाँ पे लिखा है कि 100, जो न्यू नोड है वो यहाँ पे 100 पे बना है। तो हमने क्या लिखा कि new one point two next, जो इसके नेक्स्ट में हमने क्या किया कि जो new one point two next है उसमें हमने टॉप ले लिया। तो टॉप यहाँ पे सबसे पहले तो नल है, तो यहाँ पे जो नल वैल्यू है वो यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगी और टॉप जो है हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ये हमारा टॉप हो गया। सपोज यूज़र ने वापस से ऑप्शन सिलेक्ट किया पुश का, तो यहाँ पे एक दूसरा नोड क्रिएट हुआ। और सपोज एग्जांपल के लिए हम यहाँ पे देखते हैं कि जो ये नोड है वो यहाँ पे 200 पे स्टोर हो गया। तो हमने यहाँ पे क्या किया कि new one point two next, new one का जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें हमने यहाँ पे टॉप को स्टोर कर लिया, यानी कि जो 100 है वो हमने यहाँ पे न्यू वन के नेक्स्ट में दे दिया, तो यहाँ पे 100 आ चुका है। यानी कि जो यहाँ से इस नोड से हम इस नोड तक जा सकते हैं, पर हम यहाँ पे वापस नहीं आ सकते, पर यहाँ से हम इस नोड पे जा सकते हैं। और जो टॉप है उसको हमने यहाँ पे यहाँ इधर ले लिया। अब ये टॉप है वो यहाँ पे नहीं रहेगा, यहाँ से यहाँ पे चला जाएगा। वापस से न्यू नोड क्रिएट होगा और सेम लॉजिक यहाँ पे अप्लाई होगा। तो ये हमारा पुश फंक्शन यहाँ पे हो चुका है। ये लाइन की वैसे हमें कोई ज़रूरत नहीं है तो हम यहाँ पे ये लाइन को नहीं लिखेंगे। अब हम यहाँ पे पॉप फंक्शन का लॉजिक लिखते हैं तो हम इसके लिए सबसे पहले क्या लिखेंगे, इंटीजर हम यहाँ पे लिख देते हैं पॉप, और इसके अंदर हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट कर लेंगे स्ट्रक्ट नोड, और हम यहाँ पे लिख देते हैं पॉइंटर करंट। हम यहाँ पे C U R R current एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं। और सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, इफ़ हम यहाँ पे लिख देते हैं top is equal equal to null, यानी कि टॉप जब नल है तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमने यहाँ पे stack क्रिएट किया है उसके अंदर कोई वैल्यू नहीं है। तो वैल्यू नहीं है तो हमें यहाँ पे प्रिंट एफ कर देना है कि यहाँ पे अंडरफ्लो न्यू लाइन, और हम यहाँ पे लिख देंगे अंडरफ्लो, और हम यहाँ से कर देंगे रिटर्न, और यहाँ पे भी हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे। तो सपोज ये कंडीशन यहाँ पे ट्रू नहीं होती तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टॉप इज इक्वल टू हम यहाँ पे क्या कर देंगे, करंट कर देंगे। टॉप इज इक्वल टू हमने क्या कर दिया, करंट, जो यहाँ पे हम कर देंगे current is equal to top. जो टॉप जब जो जगह पे टॉप यहाँ पे पॉइंट कर रहा है वो वैल्यू हमने यहाँ पे करंट को दे दी है। और एक हम यहाँ पे एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल लेंगे जिसका नेम हम लिखेंगे टेम्प, क्योंकि वैल्यू हमें लास्ट में रिटर्न भी करवानी है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टेम्प इज इक्वल टू हम अब करेंगे करंट पॉइंट टू यहाँ पे डेटा पार्ट, ये हमने लिख दिया temp is equal to current point to data part. अब हम यहाँ हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो टॉप को हमें आगे भेज देना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे top is equal to top point to next, और यहाँ पे हमें फ्री कर देना है करंट को। हम यहाँ पे मेमोरी को डी एलोकेट करने के लिए फ्री का यूज़ करते हैं, फ्री करंट, यानी कि ये जो नोड है वो यहाँ पे डिलीट होना चाहिए। और लास्ट में हम क्या कर देंगे, रिटर्न, हम यहाँ पे टेम्प को रिटर्न कर देंगे। तो इसका लॉजिक हमने यहाँ पे किस तरीके से लिखा वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो सपोज ये टॉप जो है वो यहाँ पे है, टॉप हमारा यहाँ पे है, तो हमने क्या किया कि top is equal to current, तो जो हमारा करंट जो है वो भी यहाँ पे इस जगह को पॉइंट कर रहा है, यानी कि करंट जो है वो भी इस नोड पे ही है। तो हमने जो टेम्प वेरिएबल था उसमें करंट पॉइंट टू डेटा, यानी कि जो यहाँ पे 15 जो वैल्यू है वो हमने यहाँ पे टेम्प में स्टोर करवा ली। और फिर हमने क्या किया, top is equal to top point to next, ये जो हमारा टॉप है उसके नेक्स्ट में कौन सा एड्रेस है, 200। तो ये जो 200 वाले नोड पे हमने यहाँ पे हमारे टॉप को ले लिया कि टॉप अभी इस जगह पे है। और लास्ट में हमने ये जो करंट ये नोड है उसको पूरा का पूरा यहाँ से हटा दिया और लास्ट में जो टेम्प में वैल्यू थी वो हमने रिटर्न करवा दी। तो ये हमारा यहाँ पे पॉप का लॉजिक हो चुका है। तो अब हमें यहाँ पे मेन फंक्शन को लिखना है, पर जो मेन फंक्शन है वो यहाँ पे वीडियो लंबा ना हो इसलिए हम यहाँ से ही कॉपी कर लेते हैं। हमने stack यूजिंग जो एरे था उसमें मेन फंक्शन क्रिएट किया था, वो वीडियो आपने नहीं देखी तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, पर यहाँ से हम इसको कॉपी कर सकते हैं और यहाँ पे कर देंगे पेस्ट। तो जो हमारा मेन फंक्शन है वो यहाँ पे आ चुका। तो एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं इंटीजर वैल्यू और सी एच वेरिएबल और यहाँ पे पुश फंक्शन, पॉप फंक्शन। और यहाँ से हमें एक का ये इंटीजर जो हमने वैल्यू लिखा वो हमें यहाँ पे हटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसके अंदर ही हमें यहाँ पे वैल्यू को यहाँ पे यूज़र से वैल्यू को यहाँ पे इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे ले लिया है यूज़र से ही, तो यहाँ पे हमें बाहर से कोई वैल्यू यहाँ पे नहीं देनी है। तो इसके लिए हम यहाँ पे ये जो वैल्यू है उसको हटा देंगे और यहाँ से भी इंटर वैल्यू जो है वो उसको हम यहाँ पे हटा देंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे ओनली पुश। पर पॉप के लिए हमें जो वेरिएबल है वो चाहिए, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, क्योंकि पॉप में जो वैल्यू यहाँ पे रिटर्न होगी वो हमें किसमें स्टोर करनी है, वैल्यू वेरिएबल में। तो इसके लिए हम यहाँ पे इसको रहने देते हैं, पर हम जो पुश फंक्शन है उसके साथ यहाँ पे नहीं लिखते। तो अब हम यहाँ पे प्रोग्राम को रन करके देखते हैं कि इसका आउटपुट सही से आता है कि नहीं, जो stack है वो सही से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे हमें लिखा हुआ मिल रहा है कि इंटर योर चॉइस। तो हम यहाँ पे सबसे पहले नंबर टू को यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो अंडरफ्लो, यानी कि stack के अंदर कोई भी यहाँ पे वैल्यू जो है वो नहीं है। तो अब हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे तो नंबर वन पुश, तो हमें यहाँ पे पूछ रहा है कि इंटर एलिमेंट, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं फाइव और वापस से हम यहाँ पे कर देते हैं नंबर वन को सिलेक्ट और अब हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे टेन, वापस से हम एक वैल्यू को पुश करते हैं और अब हम यहाँ पे फिफ्टी, फिफ्टीन जो है उसको इंसर्ट करेंगे। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे पॉप लिखा वो करेंगे, पॉप फंक्शन का यूज़ करेंगे कि।
वापस से हम यहाँ पे उसके बाद हमने इंसर्ट किया था टेन तो हमें टेन मिल रही है और उसके बाद फाइव हमने जो फाइव इंसर्ट किया था वो हमें मिल रहे हैं। अब हम पॉप करेंगे तो यहाँ पे देखो अंडरफ्लो यानी कि stack के अंदर कोई भी वैल्यू नहीं है। तो ये जो हमारा stack है वो यहाँ पे सही से वर्क कर रहा है। तो आप वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और इसका कोड आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक होगी, वहाँ से जाके आप हमारी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।